पाकिस्तान के लोगों को crypto की ख़ास मालूमात नहीं है। Crypto के हवाले से आप सबके सवालात के जवाब मिलेंगे आपको हमारे इस पॉडकास्ट में। Welcome to the Crypto Talks. तो चलते हैं हमारे नए एपिसोड की तरफ।
अस्सलाम वालेकुम। आज हमारी पॉडकास्ट है जिसके ऊपर हम बात करेंगे crypto को लेके। बहुत से लोगों को प्रॉब्लम होती है ट्रेंड लाइंस देखते हुए, ड्रॉ करते हुए कि support कहाँ पे है और उसकी resistance कहाँ पे है। उसके अलावा ये समझ नहीं आती कि मार्केट किस तरफ जाने वाली है आने वाले दिनों में, मार्केट आया ऊपर जा रही है, नीचे जा रही है। मार्केट में जो सीपीआई का डेटा होता है, इन्फ्लेशन का डेटा होता है, उससे मार्केट कैसे इफेक्ट होती है। इन चीज़ों को हम आज अपनी पॉडकास्ट के अंदर डिस्कस करेंगे और ये भी बताएंगे कि इस वक्त मार्केट जो है crypto की साइडवेज मूव कर रही है, आने वाले दिनों में मार्केट किधर जा सकती है, ताकि आप लोग खुद से ये ट्रेंड लाइंस ड्रॉ कर सकें और खुद से ये चीज़ें एनालाइज कर सकें। तो जैन भाई काइंडली शेयर कीजिएगा कि आज हमारा टॉपिक क्या है और उसके ऊपर हम कैसे इसको लेके आगे चलेंगे।
जी अदनान भाई, तो आज का हमारा एपिसोड हमेशा की तरह तीन डिफरेंट सेगमेंट्स में होगा। जो पहला सेगमेंट है उसमें हम आपको मार्केट एनालिसिस देंगे कि मार्केट ने पिछले हफ्ते कैसा परफॉर्म करा, उसमें क्या चीज़ें ऐसी हैं जो आपके लिए जानना ज़रूरी हैं। उसके बाद फिर जो सेगमेंट नंबर टू है वो हमारा एक ऐसी थीम पे है कि give a man a fish and you feed him for a day, teach a man how to fish and you feed him for life. तो इसलिए हम सिग्नल्स तो देते हैं, बट अब हम ये भी चाहते हैं कि हम अपनी ऑडियंस को टीच करें कि आप खुद एक प्रोजेक्ट को कैसे एनालाइज कर सकते हैं यूजिंग चार्टिंग टेक्निकल टूल्स। तो उसमें ऑब्वियसली हमारे पास दो बड़े अच्छे एक्सपर्ट्स बैठे हुए हैं, असासन और हसन। तो वो आज एक कोई भी रैंडम कॉइन लेके हमें दिखाएंगे कि उसमें आप कैसे, आप पहले TradingView से कौन से टूल्स यूज़ करने हैं, उनमें सेटिंग आपने कैसे रखनी है और फिर कैसे उसका एनालाइज करना है। और उसके बाद आखिरी सेक्शन जो हमारा होगा वो होगा जो हम क्वेश्चंस हम देखते हैं डिफरेंट हमारे यूट्यूब पे, डिस्कॉर्ड पे, तो जो भी उसमें थीम्स होती हैं उसके हिसाब से क्वेश्चन।
ओके जेंटलमैन, आज की मार्केट अपडेट में हम आपको बताएंगे कि बीटीसी का प्राइस एक्शन क्या रहा है, उसके अलावा जो मेजर मेजर अपडेट्स और ईटीएफ की परफॉर्मेंस है टिल डेट, तो वो भी हम आपसे शेयर करेंगे। अगर आप बीटीसी का प्राइस एक्शन देखें, BTC is above 48,000, तो हमने पिछली दफ़ा भी डिस्कस किया था कि बीटीसी भी रेंज बाउंड है, वो भी आपको हम आगे दिखा देंगे। तो जैसे बीटीसी ने रेंज ब्रेक की, हमने पिछले एपिसोड नंबर सेवन में भी आपको बताया था कि बीटीसी रेंज ब्रेक करेगा हाई और रिटेस्ट करेगा तो it will go to higher. तो अभी बीटीसी ने जो है वो अपनी रैली स्टार्ट कर दी है, अगेन जो वही डायगोनल से रिजेक्शन हुई है, तो आगे आप वही लाइंस ड्रॉ कर सकते हैं रेंज अपने चार्ट के ऊपर, and you can analyze the further price of action. जैसे जैसे हाफिंग आती है तो उससे पहले एक बीटीसी रिट्रेसमेंट करता है, तो ये पार्ट ऑफ हिस्ट्री साइकिल, और उसके बाद जो है वो अपनी प्री हाफिंग रैली की तरफ बढ़ता है। तो ये आपसे हमने पहले भी चार्ट शेयर किए हुए हैं, तो उससे भी आप रेफरेंस ले सकते हैं। अभी आपके पास सबसे पहली जो ये स्लाइड आ रही है, आ रही है US spot bitcoin ETFs excluding GBTC. हमने एक डाटा आपको पहले भी दिखाया था एपिसोड मोस्ट प्रोबेबली फिफ्थ या सिक्स में, वो आप लोग जाके देखें और उसमें बताएंगे कि मतलब कि ईटीएफ लॉन्च हुआ इलेवन जनवरी को और अभी आप देखें nine February, they have approximately two lakh sixteen thousand and three zero nine bitcoin.
मतलब कि बिटकॉइन ने कहाँ से कहाँ डंप ली है कि हम देख रहे थे पहले ई टी एफ अप्रूवल से पहले जो बिटकॉइन था वो फोर्टी फोर थाउजेंड पे था, पंप किया फोर्टी एट थाउजेंड और इसके बाद रिट्रेस किया till thirty eight thousand five hundred approximately. ठीक है, उधर से उन्होंने डिप बाय करना स्टार्ट किया और अभी जो वॉल स्ट्रीट है उनके पास कंबाइंड दो लाख सोलह हज़ार तीन सौ नौ बिटकॉइन है सिर्फ इस डिप के अंदर। तो अगर हम इस पर्सपेक्टिव को देखें और एक्यूमुलेशन देखें जो भी वॉल स्ट्रीट परफॉर्म कर रहा है, तो उससे ये अंदाज़ा होता है कि अगर हमें मार्केट में फर्दर डंप या डिप मिलती है तो जो सारे के सारे ई टी एफ होल्डर्स हैं इससे ज़्यादा एक बाइंग एक्टिविटी परफॉर्म करने वाले हैं। इसमें अगर देखें तो सबसे ज़्यादा जो होल्डिंग है वो है आई बी टी सी और फिडेलिटी के पास, मतलब कि वो सबसे ज़्यादा जो है ना बिटकॉइन वो बाय करें for their spot E T F है।
ये जो येलो वाला है ये आई बी आई टी, ये किसका है ये?
ब्लैक रॉक
और एफ बी टी सी किसका है?
F B C Fidelity का।
अच्छा, तो मेजरली ये लोग मार्केट का मोर देन फिफ्टी परसेंट है इनके पास।
ये दोनों जो है ना वो क्रेजी जो है ना हुए हुए बी टी सी के लिए, अपना स्पॉट ई टी एफ को सपोर्ट करने के लिए। अगर आप इनके देखें कंबाइन देखें ना तो इनके पास approximately one lakh forty three forty five thousand इसके दरमियान इनके पास है।
ये जो माइक्रो स्ट्रेटेजी है राइट के ऊपर,
माइक्रो स्ट्रेटेजी अदनान भाई बियर मार्केट से ना ये इन्होंने बाइंग करनी स्टार्ट की हुई है। अब देखिए आप बियर मार्केट से बाइंग कर रहे हैं, उनके पास एक लाख नब्बे हज़ार है। वॉल स्ट्रीट एंटर हुआ है ग्यारह जनवरी को, ठीक है, तो अप्रॉक्सीमेटली कोई ये हम अगर काउंट करें तो ये तीस दिनों के दरमियान उन्होंने जो है वो सारी मार्केट को हिला के रख दी है। जो जी बी टी सी जो एक लाख तीस चालीस हज़ार बिटकॉइन उन्होंने सेल किए वो सारे के सारे एब्जॉर्ब कर लिए। अभी असल में ना ये इन्होंने पहले भी ये प्रिडिक्ट किया था कि ई टी एफ का इम्पैक्ट जो होगा वो शॉर्ट टर्म में नहीं होगा, आपको दिखेगा, आपको दिखेगा ये एक लॉन्ग टर्म में जाके। तो इंशाल्लाह जब आप अगला बुल रन स्टार्ट होगा तो आप देखेंगे कि ई टी एफ किस तरह जो है अपनी हाइप एकदम पकड़ता है। मैं आपको बताऊंगा कि बिटकॉइन का एक्सचेंज इनफ्लो वॉल्यूम मोमेंटम हमें क्या शो करता है। ये एक ग्लास नोड का डाटा है जो हमें बताता है कि स्पॉट ट्रेडिंग एक्टिविटी एक्सचेंज पे किस तरह आ, काम कर रही है। ठीक है, इसमें अगर आप देखें कि हमारे पास जो है वो रेड जो लाइन आपको शो हो रही है इसमें है थर्टी डे की सिंपल मूविंग एवरेज और उसके बाद हमारे पास ब्लू में है थ्री सिक्सटी फाइव डेज़। अब अगर हमने पहले भी ये देखा है कि लोअर मूविंग एवरेज जब हायर मूविंग एवरेज को सरपास करती है और ऊपर जाके स्पैन आउट होती है तो इसका मतलब होता है कि एक बहुत ज़्यादा स्पॉट ट्रेडिंग एक्टिविटी जो है ना एक्सचेंज पे ये टेक प्लेस कर रही है, जिसका अल्टीमेटली फ़ायदा ये होता है कि हमें पता चलता है कि मार्केट का मोमेंटम अभी ये है कि स्पॉट ट्रेडिंग में लोगों का इंटरेस्ट बहुत ज़्यादा है। इसके बाद अगर हम थर्ड स्लाइड देखें तो हमारे पास है,
तो थर्ड स्लाइड पे जाने से पहले मैं आपसे ये पूछना चाहूँगा हसन भाई कि अगर ये इंडिकेशन हमें दिखाती है कि लोग स्पॉट ट्रेडिंग काफ़ी ज़्यादा कर रहे हैं तो ये एक बुलिश सिग्नल है मेरे हिसाब से, क्योंकि इट मीन्स कि क्रिप्टो काफ़ी लोग उसमें इंटरेस्ट ले रहे हैं, अभी ट्रेंड कर रही है। क्या ये कहना सही होगा?
ऐसे ही है। अगर आप करंट प्राइस एक्शन को देखेंगे, सब बिटकॉइन जो था वो इससे पहले हम देखते हैं कि हाफिंग से पहले जो है वो रिट्रेस करता है। हमने पहले देखा, जैसे हमने पिछले पॉडकास्ट में मैं एक्सप्लेन भी करता रहा हूँ सारे इंडिकेटर्स के साथ कि देखें हमने यहाँ पे सेवेंटी टू परसेंट हम देखा, एटी थ्री देखा। इस बार मार्केट बहुत ज़्यादा रिजीलियंट है, मतलब कि हमने अगर मैक्सिमम अगर हम उसी डायगोनल को टच करके हमने करेक्शन देखी that is maximum is twenty one percent.
ट्वेंटी वन परसेंट से भी नीचे हमने देखी नहीं है। तो इस बार यही हमें शो करता है कि स्पॉट में बहुत ज़्यादा बाइंग एक्टिविटी है, मार्केट बहुत ज़्यादा रिजिलियंट है कि जो बायर्स हैं वो प्राइस को इतना ज़्यादा वो करेक्शन ड्रॉ डाउन में जाने दे ही नहीं रहे, वो इतना उन्होंने प्राइस को होल्ड करके रखा हुआ है। तो ये कुछ इंडिकेटर्स होते हैं जो डाटा आपसे ना दोस्त झूठ बोलते हैं, आपका बेस्ट फ्रेंड झूठ बोलता है, घर में होता है और आपको कहता है मैं नीचे आ गया हूँ, लेकिन जो डाटा होता है वो आपसे कभी झूठ नहीं बोलता। तो ये जो डाटा है आपको बता रहा है कि आपके पास जो है ये स्पॉट ट्रेडिंग एक्टिविटी एक्सचेंज पे किस तरह टेक प्लेस करी। इसके अलावा एक और सी वी डी डेल्टा होता है, मैं आपको कभी आके किसी एपिसोड में एक्सप्लेन करूँगा।
चलें फिर हम स्लाइड नंबर थ्री की तरफ चलते हैं, जो कि है percent supply and profit.
Percent supply and profit है, ये एक और हमारे पास ग्लास नोड का डाटा है जो कि हमें बताता है कि बिटकॉइन का प्राइस जिन लोगों ने इसकी स्पॉट में या सप्लाई रखी हुई है बाई करके, वो हमें येलो में शो कर रहा है। अगर आप देखें कि बिटकॉइन की प्राइस है ब्लैक में, ब्लैक में जब बिटकॉइन की प्राइस जिस लेवल पे थी, आप देखें कि पूरा जो ये साइकिल है that is eighty five percent to fifty eight percent जो ग्रीन तक देखें, इसमें पूरा टाइम जो है वो बिटकॉइन की प्राइस ऊपर रही और जिन्होंने स्पॉट में बाय करके बिटकॉइन रखा हुआ था और लॉन्ग टर्म के लिए रखा, वो सारी उनकी प्राइस नीचे थी। अभी हमें बताता है कि जैसे जैसे बिटकॉइन की प्राइस बढ़ती जा रही है, अभी अप्रॉक्सीमेटली it is forty eight thousand, तो जो लोग पहले पूरी की पूरी साइकिल लॉस में रहे हैं, अब वो from twenty one November till January twenty third, अब वो जो है मार्केट का ट्रेंड शिफ्ट हो रहा है। ट्रेंड शिफ्ट हो रहा है कि लोगों का जो है वो पहले जो लॉस में थे, अब जो है वो एवरेज प्राइस के हिसाब से प्रॉफिट में आना स्टार्ट हो गए हैं। तो यही अगेन ये डाटा हमें सब कुछ बताता है, तो इसमें आपको ज़रूरत नहीं है।
इसको ये कहना सही रहेगा कि उन लोगों ने फिर डॉलर कॉस्ट एवरेज करा होगा अपनी एवरेज प्राइस को नीचे लाने के लिए।
एग्जैक्टली ऐसे ही है, उन्होंने डॉलर कॉस्ट एवरेजिंग की होगी। अगर आप डॉलर कॉस्ट एवरेज नहीं भी करना चाहते तो आपकी होल्डिंग कैपेसिटी इतनी होनी चाहिए कि आप किसी तरह का भी लॉस देख सकें। तो इसके लिए सबसे इंपॉर्टेंट होता है कि आप या तो पी एन एल बंद कर दें, या फिर आप उन्होंने वॉलेट में रखा होता है तो वॉलेट को उनको फ़र्क नहीं पड़ता क्योंकि उनको लॉन्ग टर्म परस्पेक्टिव पता है मार्केट का। तो उन्होंने डी सी ए किया हो या ना किया हो,
ये तो काफ़ी इंकरेजिंग चीज़ है मेरे हिसाब से।
हाँ बिल्कुल ऐसे ही है। देखिए आप नवंबर ट्वेंटी वन से जनवरी ट्वेंटी थ्री तक वो एवरेज प्राइस बिटकॉइन की, उससे वो जो उनका सप्लाई है वो नीचे रही है, परसेंटेज सप्लाई। फिर जैसे हमने देखा है कि आप ट्रेंड शिफ्ट हुआ है, एक नैरेटिव ने मार्केट में पंप लिया, तो उसके बाद जो है वो प्राइस से ऊपर जो है वो स्टार्ट हो गया है जाना।
तो अब हम स्लाइड नंबर फोर पे भी बात कर लेते हैं, जो क्या है bitcoin exchange volume momentum.
बिटकॉइन का एक्सचेंज वॉल्यूम मोमेंटम यही हमें अगेन ही सेकंड स्लाइड की कॉन्टिन्यूशन है, इसमें हमें बता रहा है कि अब बिटकॉइन का जो एक्सचेंज पे स्पॉट एक्टिविटी मैंने आपको पहले भी समझाया था किस तरह टेक प्लेस करती है। रेड में that we have this thirty days simple moving average और three sixty five days moving average, और उसको वो ब्रेकआउट कर रही है from the bottom to top और उसके बाद स्पैन आउट हो रही है। तो ये हमें बताता है कि इस एक्सचेंज में बहुत ज़्यादा जो स्पॉट ट्रेडिंग एक्टिविटी है वो टेक प्लेस कर रही है, ठीक है। और इसमें अगर हम एक और चीज़ देखें, इसमें हमें बता रहा है कि एक्सचेंज का जो करंट वॉल्यूम है, अगर हम थर्टी डेज एस एम ए को देखें that is five point one five billion per day.
अब आप ये देखें जो आप मेरे से पहले पूछ रहे थे कि क्या है कितना है, तो अगर आप यहाँ पे देखें ये लिखा आ रहा है current exchange flow is thirty days S M A is five point one five billion per day. ये आपको एक नोशन जो है और एक नैरेटिव आपको दे रहा है कि there is a very huge activity, accumulation, buying, आप जो भी इसका नाम देना चाहिए, that is going on post E T F जो लोगों ने डिप देखा है उसके बाद।
तो यार एक्चुअली शोज के लोग बहुत ज़्यादा तेज़ी से trading की तरफ आ रहे हैं। यप
अभी हमने जैसे फर्स्ट स्लाइड में दिखाया है कि ब्लैक रॉक और फिडेलिटी जो है they have approximately one lakh forty three forty five thousand bitcoin, ठीक है। तो उनको जो फॉलो करते हुए जो लोग डाटा देखते हैं, डाटा तो झूठ नहीं आपसे बोलता ना, तो वो देखें अब आपको एक्सचेंज का डाटा बता रहा है कि that they have the daily movie exchange volume momentum per day is five point one five billion.
Definitely, तो ये तो काफ़ी इंटरेस्टिंग चीज़ है एंड I am sure कि ऐसी काफ़ी ज़्यादा एनालिसिस जो है वो आप डेली बेसिस पे हमारे डिस्कॉर्ड पे भी शेयर करते हैं, तो डेफिनेटली जो भी लोग हमारे डिस्कॉर्ड पे उनके लिए ये चीज़ें और डिटेल में उनको वहाँ पता चलती हैं, तो उस हिसाब से वो अच्छा है।
बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट।
तो हमने मार्केट एनालिसिस तो हमने अब कर ली है, अब हम अपने सेगमेंट टू की तरफ चलते हैं जहाँ पे असासन हमें Technical Analysis के बारे में सिखाएंगे कि कैसे आप बेसिकली TradingView को आप यूज़ कर सकते
सबसे पहले तो मैं बिटकॉइन की इनको अपडेट देता हूँ ना जो चार्ट पे है।
हम्म, सही।
आप बेसिकली देखें बिटकॉइन ने जो किया है डेली टाइम फ्रेम पे, इसने यहाँ पे एक स्पेसिफिक लेवल से बार बार इसने जंप की सपोर्ट ली, ठीक है। सपोर्ट वो जगह होती है जहाँ से कॉइन बाउंस करता है और रेजिस्टेंस वो जगह होती है जहाँ से कॉइन रिजेक्ट होता है। फॉर एग्जांपल यहाँ पे लग के वापस आया, यहाँ पे लग के वापस टू एंड फोर्थ मोशन में support resistance में ट्रेड करता रहा, लेकिन इसने इस पॉइंट के नीचे इसको स्वीप कर दिया। इसको कहते हैं सेल साइड लिक्विडिटी। बेसिकली जो नीचे लिक्विडिटी होती है, जो फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट खुले होते हैं, वहाँ से लिक्विडिटी आपकी ग्रैब हो जाती है और फिर वहाँ से मार्केट पंप कर देती है। सो फॉर now अभी बिटकॉइन का जो डेली टाइम फ्रेम पे सिनारियो है वो हमें ये जो पिछला हाई जनवरी में बना था which is forty nine thousand nine hundred something future market में, उसके ऊपर अगर बिटकॉइन में वीकली कैंडल क्लोज हो जाती है, जो कि आज Pakistan time I believe five o'clock हो जाएगी, अगर हमें बेसिकली वीकली टाइम फ्रेम में इस कैंडल के ऊपर या, या इसके लगभग क्लोजिंग मिल जाती है, then we can see Bitcoin to reach रफली अबाउट फिफ्टी टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड, जो हमारा क्रिटिकल लेवल है। उसको हमने क्रॉस कर लिया, फिर हम फिफ्टी एट एंड सिक्सटी टू पे हम टारगेट करेंगे। लेकिन फॉर now हमारा क्रिटिकल एरिया यही है वीकली टाइम फ्रेम पे कि हमें जो पिछले मंथ जो जनवरी में फोर्टी एट नाइन हंड्रेड का हाई बना था उसको या उसके ऊपर कैंडल क्लोजिंग करनी चाहिए, मींस वीकली कैंडल क्लोज ऊपर होनी चाहिए।
ठीक है, ये वीकली पे आप देख रहे हो, आपने इसको मंथली और ईयरली पे, पे देखा है कि वहाँ पे क्या ट्रेंड कर रहे हैं?
मंथली में तो खैर बुलिश ही है, Bitcoin has never been super bearish और मंथली, क्योंकि अभी खैर बिटकॉइन को तेरह चौदह साल हुए हैं रफली, तो मंथली पे ये कैंडल होती है, ये डॉजी कैंडल होती है which shows confusion in the market because जो कैंडल्स होती हैं it basically shows human emotion क्योंकि अभी देखें ऊपर भी गया नीचे भी गया लेकिन क्लोजिंग इधर हो गई।
हम्म। हम्म।
अगर हम कैंडल स्टिक पैटर्न्स के हिसाब से बात करें जो कि हम फ्यूचर में कवर करेंगे कैंडल स्टिक पैटर्न के हिसाब से अगर मंथली कैंडल क्लोजिंग पिछले जनवरी के हाई से ऊपर हो जाती है then this candle gets invalidated and we will be bullish और फिर हम we can target for pre halving hype as well.
तो आप अपने एनालिसिस के लिए असैसिन ज़्यादातर वीकली देखते हो या डेली देखते हो या ईयरली देखते हो, किस तरह से देखते हो आप?
वो डिपेंड करता है कि मुझे किस टाइप की ट्रेड चाहिए। फॉर एग्जांपल अगर मुझे बिटकॉइन की अपडेट देखनी है तो मैं सबसे पहले वीकली टाइम फ्रेम पे लेवल्स बनाऊंगा और फिर उसको नैरो डाउन करके वन डे पे आऊँगा। वन डे के बाद अगर मैंने इंट्राडे ट्रेडिंग करनी है आल्ट कॉइन में या बिटकॉइन में तो मैं four hour two hour one hour पे आऊँगा।
हम्म।
फॉर एग्जांपल अभी हम अगर इधर इसको वन आवर पे देखें ना तो ये इक्वल हाई बना रहा है, यानी यहाँ पे इधर स्ट्रॉन्ग सेलिंग प्रेशर है, यानी रेजिस्टेंस है।
हम्म।
So we can totally anticipate expect कि यहाँ से मार्केट रिजेक्ट भी होके दोबारा अपने इसी जोन में ट्रेड करे, ठीक है। सो एज लॉन्ग एज हमें एक कंफर्मेशन नहीं मिलती कि कैंडल क्लोज हो जाती है ऊपर और support या रेजिस्टेंस फ्लिप होती है, तब तक हम फिलहाल इसी रेंज में हैं। Now coming back to our second topic which is support and resistance. Support resistance क्या होता है, सप्लाई डिमांड जोन क्या होता है? आप अदनान भाई या आप में से कोई भी मुझे कोई स्पेसिफिक कॉइन बता दे, उस पर मैं आपको चार्टिंग करके दिखा देता हूँ और एक्सप्लेन।
इथेरियम के ऊपर करें।
ओके लेट्स गो इथेरियम। ये डेली टाइम फ्रेम पे है। ओके okay as I mention support वो जगह होती है जहाँ से कॉइन बाउंस करता है, लग के ऊपर जंप करता है, ऊपर की तरफ जाता है, और रेजिस्टेंस वो जगह होती है जहाँ पे कॉइन लग के वापस नीचे जाता है।
सही है।
फॉर एग्जांपल हमने यहाँ पे देखा कॉइन ऊपर इथेरियम ऊपर आया, इस लेवल पे आके विच इज़ फिफ्टी फोर थर्टी पे आके तो वापस नीचे आ गया और वहाँ से उसने एक लेवल से आगे पंप कर गया, फिर उधर गया, फिर नीचे, फिर ऊपर, फिर नीचे, फिर ऊपर, नीचे, ठीक है।
हम्म।
तो इसमें लोग कंफ्यूजन क्या होती है और why I don't personally recommend support and resistance is because देखें सपोर्ट रेजिस्टेंस यहाँ से भी कॉइन ने रिजेक्ट कर लिया, ठीक है, फिर एक यहाँ पे भी बन गई रेजिस्टेंस, एक इसके थोड़ा नीचे भी बन गई, तो ये बहुत कंफ्यूजिंग हो जाता है। तो व्हाट आई प्रेफर कि आप एक बेसिकली प्राइस रेंज बना लें, ठीक है, जहाँ से आपका कॉइन बाउंस या फिर रिजेक्ट कर रहा है, which I will show it to you. सबसे पहले ये TradingView dot com website है, फ्री वर्जन भी है, लिमिटेड फीचर्स के साथ पेड वर्जन भी है अगर किसी को लेना है।
आपका पेड है कि फ्री वर्जन है?
आ, मेरा पेड है।
सही है।
ये वाला आई थिंक ये specific one is free version, तो मैं आपको जो भी दिखा रहा हूँ ये फ्री वर्जन पे है, तो आप भी ये चीज़ें यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे ना बेसिकली डिफरेंट टूल्स होते हैं। आप ये लेफ्ट साइड पे देखेंगे ये कर्सर है, कर्सर है, कर्सर को मैं डॉट पे भी एरो पे भी कुछ भी कर सकता हूँ, ठीक है, जिस शेप में मुझे करना है इट्स अप टू मी, ठीक है। कमिंग बैक टू ये जो दूसरा ऑप्शन है वो शोज़, अगर आपने लाइन बनानी है, आपने कोई क्या कहते हैं ट्रेंड लाइन बनानी है, या फिर आपने कोई स्पेसिफिक एंगल पे ट्रेंड एंगल पे बनाना है, आपके सामने है, आपने पैरेलल चैनल्स बनाने हैं, अगर कोई जैसे ये चैनल में एक मूव कर रहा है तो इसमें आपको काफ़ी सारी ऑप्शन मिल जाएंगी। ऑब्वियसली अगर आप नए हैं तो इधर जाके you have to just put your foot in the water and पंगे लें, डिफरेंट फीचर्स ट्राई करें, इट्स फॉर फ्री, तो आप इसको समझ जाएंगे, ठीक है।
clear हूँ। अच्छा मुझे ये बताओ असैसिन की ये जो ट्रेंड लाइन वाला है इसमें आप कौन कौन से यूज़ करते हो ज़्यादातर?
मैं पर्सनली ट्रेंड लाइंस को इतना सीरियस नहीं लेता बिकॉज ट्रेंड लाइन बनाने के भी वो तरीके होते हैं, तो इट डिपेंड्स कि आप किस मेथड से कर रहे हैं।
हम्म।
अगर आप सप्लाई डिमांड जोन को ज़्यादा फोकस करते हैं या प्राइस एक्शन एसएमसी को मेथड को आप ज़्यादा लेते हैं, आईसीटी कॉन्सेप्ट्स को करते हैं, या आप चार्ट पैटर्न्स और कैंडल स्टिक ये जो होता है इंडिकेटर्स को अगर आप ट्रेड करना चाहते हैं तो वो अलग अलग तरीके होते हैं। बेसिकली जो अगर आप ट्रेंड लाइन लेते हैं ना, ट्रेंड लाइन का ये ऊपर लिखा हुआ है नंबर वन पे ट्रेंड लाइन, लोग होते हैं ना कुछ ट्रेंड लाइन ऐसे फोर्स कर देते हैं, ये पता लगता है कि मैंने ट्रेंड लाइन फोर्स की हुई है। You don't have to force your opinion. You आपका अगर कोई स्पेसिफिक बायस है कि भाई मार्केट ऊपर ही ऊपर ही जाएगी तो आप उसको फोर्स नहीं कर सकते। अगर आपको नज़र आ रहा है तो नज़र आ रहा है, नहीं नज़र आ रहा so you should not force and revenge trade के अगर आपकी कोई ट्रेड ट्रेड गलत हो गई है और आपका लॉस हो गया है या आपने प्रॉफिट मिस कर दिया तो आप अपने एनालिसिस को फोर्स करें और अपनी तरफ से चार्ट बनाएं, because at the end of the day it's not gonna work and it's gonna backfire eventually. तो coming back to the second third option which is Fibonacci. अगर आपने फिब्स बनाने हैं, दिस इज़ माई फेवरेट.
अच्छा ये ज़रा बता दे फिबोनाची होता क्या है ताकि ऑडियंस को पता चल सके।
ये इसको हम डिटेल में ज़रूर करेंगे, लेकिन इन सिंपलेस्ट फॉर्म अगर आपने फिबोनाची के बारे में सीखना या पढ़ना है ना, इट्स अ मैथमेटिकल कॉन्सेप्ट। तो बेसिकली ये होता है कि आपका मोस्टली जो कॉइन होता है ना, अगर आप अगर आप सपोर्ट या रेजिस्टेंस बनाना चाह रहे हैं, अगर आपने सपोर्ट बनानी है तो फिबोनाची बनाने का अलग तरीका है, अगर आपने रेजिस्टेंस बनानी है तो उसका अलग तरीका है। तो मोस्टली जो ज़ीरो पॉइंट फाइव फिब होती है और ज़ीरो पॉइंट सिक्स वन एट फिब होती है, जो सिक्स वन एट होती है it's called as golden fib. तो ये आप अपने टारगेट्स के लिए, अपनी एंट्रीज़ के लिए, अगेन जैसे भी आप जिस स्ट्रैटेजी से इसको फाइंड आउट कर यूज़ करना चाह रहे हैं तो उसके अलग अलग तरीके होते हैं।
अब फॉर एग्जांपल अगर एक लेट सपोज ये इथीरियम का ऑल टाइम हाई है, ठीक है, अब मुझे नहीं पता कि इथीरियम अब मुझे कहाँ पे सेल करना चाहिए, तो मैं ट्रेंड बेस्ड फिब लूँगा। ये मैं यहाँ से इसका lowest swing low, swing high and then recent swing low पे मैं बना दूँगा, और फिर मैं अपने फ्यूचर्स पे देख सकता हूँ कि फ्यूचर टारगेट मेरे क्या हो सकते हैं बेस्ड ऑन गोल्डन फिब। आप 1.5 फिब भी डाल सकते हैं, 1.32, 1.79, बहुत ज़्यादा होते हैं, लेकिन what I prefer is 1.5 and golden fib itself. So यहाँ से अगर प्राइस ब्रेक करती है ना, फॉर एग्जांपल 2700 जो हमारा रिसेंट हाई था लास्ट मंथ का, तो हम देख सकते हैं to Ethereum to eventually go up to 3200, यहाँ पे अच्छा लेवल होगा प्रॉफिट बुक करने का, और फिर 38, 44, blah blah blah, so and so forth. But again it's in daily daily time frame.
ठीक है।
अगर आप हायर टाइम फ्रेम पे और करेंगे तो आपको थोड़ा बेहतर रिजल्ट मिलेंगे, ठीक है।
हाँ, this is great, this is great, this is good information.
Coming to the other feature, for example आप पैटर्न ट्रेडर्स हैं, अगर आपने हेड एंड शोल्डर्स बनाने हैं, अगर आपने साइफर पैटर्न्स बनाने हैं जो इतना मैं यूज़ नहीं करता, अगर आपने एलियट वेव बनानी है तो ये उसके लिए आप लोगों के लिए अच्छा है, इस पर भी आप दे सकते हैं। यहाँ पे फॉर एग्जांपल अगर आप लॉन्ग या शॉर्ट फ्यूचर ट्रेडिंग करते हैं, या आपने कैंडल्स का फोरकास्ट करना है, गोस्ट कैंडल बनानी है, price range for example, for example मैंने यहाँ पे सिग्नल दिया है 1600 पे, या अब इधर ऊपर चला गया तो ये 60% अप, तो इसको आप ये फीचर्स यूज़ कर सकते हो। बाद में यहाँ पे एज अ ब्रश एरो आपने बनाने हैं, शेप्स, जैसे ये मैंने बना दिया, ये एक शेप बना दी, उसके लिए मैं यहाँ पे दूसरी शेप बना देता हूँ। मुझे ये रेक्टेंगुलर शेप बनानी थी तो मैंने बना दी। अगर आपने लाइंस बनानी है ऐसे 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 करके, तो आप ये भी बना सकते हैं। यहाँ पे टेक्स्ट आपने डालना है, आपने स्टिकर्स डालने हैं, तो बहुत ज़्यादा ऑप्शन है। Again test with it, dive into it and पंगे लें तो आप खुद ही इसको समझ जाएंगे। Now coming back to the supply and demand zone, जो support resistance होता है, सपोर्ट हमारा डिमांड जोन होता है जहाँ से कॉइन बाउंस करता है, और जो resistance जहाँ से कॉइन रिजेक्ट होता है वो हमारा सप्लाई जोन होता है। ओके, अब मैंने ये बॉक्स इधर क्यों बनाया?
हम्म।
ये क्वेश्चन इज़, मैं, मैं ये बॉक्स कहीं, कहीं भी इधर भी बना सकता था, इधर भी बना सकता था, इधर क्यों बनाया? Because as per daily time frame of Ethereum, अगर मुझे अ, इसकी ट्रेड लेनी है, ये देखिए यहाँ पे कॉइन ने एक दफ़ा आया पंप, दो, इसके पास आए तीन, यहाँ पे चार, फिर पाँच, फिर ऊपर गया छः सात दफ़ा, कि ये हमारा एक स्ट्रॉन्ग जोन है, ठीक है, क्योंकि यहाँ से कॉइन इथीरियम बहुत दफ़ा बाउंस करके ऊपर चला जाता है, तो मेरी एक एंट्री इस जोन में होगी। Why? Because this is my strong support zone which is my demand zone, क्योंकि यहाँ पे डिमांड है, यानी यहाँ पे बिट्स लगी हैं, लोग डिमांड है ख़रीदने की।
हम्म।
अब मैं एक क्या कहते हैं, जैसे मैंने बताया सपोर्ट लाइन पे क्यों नहीं बनाऊंगा, फॉर एग्जांपल मैं बनाता हूँ इधर, ठीक है, यहाँ पे मेरी सपोर्ट की मैंने बनाया हुआ है। क्या पता फॉर एग्जांपल मेरा कॉइन यहाँ पे आए, यहाँ पे सपोर्ट मैंने जो कैलकुलेट की है वो two thousand one hundred eighty three dollars है। What if मेरी लिमिट लगी है दस एथीरियम की, लेकिन प्राइस आती है two thousand one hundred eighty five dollars पे और मेरी वो लिमिट दो डॉलर से मिस होगी, कॉइन पंप कर जाता है, which is quite frustrating and it happens a lot.
हम्म।
तो रिगार्डलेस अगर आप एक स्पेसिफिक प्राइस जोन बना रहे हैं ना कि इस रेंज में आएगा तो वो बेहतर होता है काफ़ी। तो इस हिसाब से these supply and demands are work very well.
अच्छा, ये आपने बड़ा अच्छा आइडिया दिया असैसिन के प्राइस zones आपके पास होने चाहिए। अब ये जो आपने ड्रॉ किया रेक्टेंगुलर, इसके प्राइस जोन जो है वो कोई एक प्राइस नहीं है, वो एक ख़ास स्पेसिफिक एरिया है जिसके अंदर प्राइस आ जाती है, तो आप जो है अपनी बाइंग लिमिट लगा देते हैं कि यहाँ पे मैंने बाइंग करनी है। वो इसके नंबर्स कैसे मैं चार्ट के ऊपर रिप्रेजेंट करूँ कि यार ये बाइंग रेंज है, इस प्राइस पे आएगा तो मैं खरीदूंगा, उसको कैसे शो कर सकते हैं चार्ट के ऊपर?
देखिए अगर आप ये अपना कर्सर हिला रहे हैं ना तो फुल राइट पे ये प्राइस चल रही है यहाँ पे।
हाँ नहीं वो तो चल रहे हैं, लेकिन मैं चाहता हूँ कि चार्ट के ऊपर ये लिखा हुआ आ जाए कि भाई ये मेरे प्राइस zones हैं, ऐसा कोई ऑप्शन है?
हाँ, इसके लिए आप ये यहाँ पे जाए, ठीक है, या आपने हॉरिजॉन्टल रे बना दी, अपना जो आपका रेक्टेंगुलर बॉक्स का हाई है वहाँ पे एक लाइन बना दें और लो पे आप एक लाइन बना दें।
हाँ, सही
तो आपके यहाँ पे जहाँ पे आपने लाइन लगाई है 2180 से 2000 बेसिकली 80 डॉलर की रेंज में आपका ये सपोर्ट जोन है जहाँ से कॉइन बाउंस कर सकता है, ठीक है।
सही है।
अब मैं आपको किसी और कॉइन का मैं आपको सप्लाई जोन रेजिस्टेंस जोन बता देता हूँ। Tell me a coin again.
Numan बताओ कौन सा कॉइन है आपका फेवरेट?
अब सुई कर दें S U I.
S U I <laughs> सुई का आपने सिग्नल दिया था 0.43 पे। मसला यह है उसको कोई रेजिस्टेंस है नहीं, it only goes up.
But nothing goes up forever.
Exactly, that's why your profits.
Rune के बहुत सपोर्ट और रेजिस्टेंस नजर आएंगे, रून सही है।
यहाँ पे मैं बना लेता हूँ एक अपना एक जोन, ठीक है। और आइडियली आपने जोन जब बनाना है ना उसमें जितनी ज़्यादा हिट्स होती है ना वो उतना ज़्यादा है। अगर एक एक दफ़ा कॉइन बाउंस या रिजेक्ट हुआ है, it's it's very weak.
अच्छा।
Same goes for अगर आप ट्रेंड लाइन बनाते हैं, सपोर्ट रेजिस्टेंस बनाते हैं, जितने ज़्यादा टच पॉइंट्स होंगे the more relevant and stronger it gets. लेकिन जितने ज़्यादा बाय टाइम पाँच दफ़ा उससे बाउंस हो गया, छः दफ़ा रिजेक्ट हो गया, तो it gets weaker by time, ठीक है। तो now for example this is four hour chart, यहाँ से कॉइन ने बाउंस किया, ठीक है, तो मैं देखूंगा मेरी एक मेजर रिजेक्शन यहाँ से आई थी और कॉइन डंप कर गया था, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे एक रिजेक्शन आई, डंप कर गया, फिर इसको उसने यहाँ से टोटली ब्रेकआउट कर दिया। अब आप इसको देखेंगे ना, इस जो मैंने जोन बनाया, it's very weak because I tell you why.
यहाँ से एक रिजेक्शन ली, यहाँ पे दो रिजेक्शन ली और तीसरी रिजेक्शन पे अगर आप देखें तो उसने इसको रीटेस्ट किया था, वहाँ से उसने ब्रेकआउट किया, लेकिन वहाँ पे कैंडल क्लोजिंग नहीं हुई, लेकिन बाइंग प्रेशर अच्छा था तो वहाँ से कैंडल्स यहाँ पे बुलिश मारूबोजो कैंडल्स भी यहाँ से बनी, which is very bullish on higher time frame. ऐसी ही अगर आप सप्लाई डिमांड जोन बनाते हैं, I would highly suggest you to not do it. Why? Because इसमें सिर्फ दो टच पॉइंट्स थे आपके। तो जैसे मैंने आपको बताया कि जितने ज़्यादा तीन चार टच पॉइंट्स हो इट्स मच बेटर। यहाँ पे फॉर एग्जांपल आ जाए, let me make
basically probability की गेम है। प्रोबेबिलिटी में जब आप भी कोई भी चीज़ डिफाइन करते हैं तो जितना ज़्यादा डेटा होगा उसको टच कर रहा होगा उतनी आपकी प्रेडिक्शन ठीक हो सकती है।
जी exactly. Now you see over here, यहाँ पे कितनी दफ़ा की है, एक दफ़ा बाउंस, दो दफ़ा बाउंस, तीन दफ़ा बाउंस, चार दफ़ा, पाँच, छः दफ़ा, ठीक है।
हाँ जी।
तो यहाँ पे जितने ज़्यादा टच पॉइंट्स होंगे उतना बेहतर है।
सही है, that's a very good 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 way to analyse.
So that's how support resistance is okay. However, I would definitely prefer कि आप एक supply demand zone, price zone बनाएं। अब ये भी नहीं होना चाहिए कि जनाब आप अपना प्राइस जो आपका है, कुछ लोग होते हैं ना उन्होंने ऐसे बनाया होता है, इतना इतना बड़ा बनाया होता है, इट डजेंट मेक सेंस। आप बीस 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 परसेंट की प्राइस रेंज में करोगे तो ऑब्वियसली वो कहीं ना कहीं तो आ ही जाएगा। तो आप उसको थोड़ा टाइट रेंज में रखें और रेलेवेंट रेंज में रखें जहाँ पे कॉइन जहाँ से बाउंस कर रहा है या रिजेक्ट हो रहा है। So that's how it works.
अच्छा, ऐसा ऐसे ये जो आपने चीज़ें बताई हैं इतने कम टाइम फ्रेम में हमें बताई हैं, तो इसको सीखने में आपको कितना टाइम लगा जो आपने विद इन ट्वेंटी मिनट्स हमारी आवाम को सिखाने की कोशिश की है, ये भी ज़रा बताएं।
देखिए, अगर आपने सीखना है आप दो तरीके से सीख सकते हैं, एक अपनी गलतियों से या ख़ुद की गलतियों से। जो मैंने नोटिस किया है हमारी जो कौम है वो ख़ुद की गलतियों से ज़्यादा सीखते हैं। तो मैंने भी ख़ुद की गलतियों से सीखा, मैंने भी बहुत पैसे उड़ाए, मेरे भी बहुत लॉस हुए, अभी भी होते हैं ऑब्वियसली। क्रिप्टो में यही नहीं है कि आपके सिर्फ पैसे पैसे बनेंगे। तो अगर आपने सीखना है तो it depends how serious you are, how much time you put in. काफ़ी लोग पेपर uh, ट्रेडिंग करते हैं या फिर यहाँ पे भी इवन TradingView पे है कि आपको एक डेमो अकाउंट मिल जाता है, उस पर आप दस हज़ार डॉलर से डेमो ट्रेडिंग करें। Obviously the profit and losses you make are not on you. However जब आप uh, अपने पैसों से, अपने फिजिकल मनी से दस हज़ार डॉलर लगाएंगे तो आपकी इमोशनल इंटेलिजेंस और इमोशनल कनेक्शन वो टोटली डिफरेंट होगा। तो internet money is internet money, लेकिन जो आप खुद अपनी जेब से लगा रहे हैं उसमें जो आपकी प्रॉफिट एंड लॉस होंगे तो वो अलग होगा। लेकिन at the end of the day, as long as you manage your risk well, you understand the market needs time and patience. For example, मैं आपको यहाँ पे रून का चार्ट दिखा देता हूँ। I will show you right here.
ये मैंने आपको टूल्स दिखाए थे ना, मैं आपको एक डेट रेंज का दिखाता हूँ, ठीक है। यहाँ से ये बेरिश ट्रेंड ही था, ये ऊपर गया थोड़ा, ये नीचे आ गया, आ गया, आ गया, थोड़ा ऊपर गया, नीचे नीचे नीचे। फिर इसने जो रैली यहाँ से स्टार्ट की थी ना, जो ऊपर ही गया है, ये जो मैं देखूँ 488 बार्स हैं, which is 488 days.
हम्म।
So it took over like
hmm. एक साल से ज़्यादा।
15-16 months to make a decent, decent amount of money. देखिए, अगर आपका, आपका गोल है कि आपने एक दो परसेंट बनानी है, स्कैल्पिंग करनी है, क्विक मनी बनाना है, you can do it, that's fine.
हम्म। hmm.
But personally for me, I want to make bigger money, तो मेरे लिए 10-20% मेरा उससे पेट नहीं भरता, तो मैं बड़ी रैलीज को प्रेफर करता हूँ। अब आप देखें, हमने प्लेटिनम में आई रिमेंबर मैंने यहाँ पे 1.07 से सिग्नल दिया था और ये यहाँ से कितना ऊपर गया, सेवन एक्स इसने रफली किया था, सेवन डॉलर पे इसने टच किया था।
असैसिन, आप भी जानते हो कि रून मेरा कितना फेवरेट प्रोजेक्ट है और इसके ऊपर मैं किस तरह से इन्वेस्टमेंट्स कर रहा हूँ काफ़ी अरसे से। जो आपने 488 डेज का बताया ना, इस 48 डेज में अदनान साहब आगे आगे थे इसको बाइंग करने में।
एग्जैक्टली। तो कुछ लोगों की बाइंग इधर भी होगी पिछले बुल रन के पीक पे, बट अगेन अगर आप, अब लोग पता है क्यों पैनिक करते हैं, क्योंकि एक तो वो रिसर्च नहीं करते, उनको पता नहीं होता कि कॉइन ये अच्छा फंडामेंटली है कि नहीं, वो अपनी स्टडी नहीं करते। अब मेरे लिए रून यहाँ पे एक डॉलर पे दोबारा आ जाए, I will still buy it because I know in the longer run crypto is bullish, Ethereum, Bitcoin ये सब ऊपर जाएंगे, तो इसके साथ साथ ये डीफाई प्रोटोकॉल भी ऊपर जाएगा।
hmm. हम्म।
तो अगेन जितना आप टाइम और जितनी रिस्पेक्ट आप मार्केट को देंगे, it will eventually pay off.
ऐसे है। ठीक है असैसिन, बहुत बहुत शुक्रिया आपने जिस डिटेल में सबको समझाया है TradingView. मुझे नहीं लगता कि इससे बेहतर कॉम्प्रीहेंसिव व्यू जो है TradingView का आज तक मैंने शायद ही किसी यूट्यूब वीडियो के अंदर देखा हो। आ, बहुत ज़्यादा अननेसेसरी टाइम स्पेंड कर देते हैं चीज़ों को एक्सप्लेन करने में। आपने 20 मिनट्स के अंदर अंदर पूरा का पूरा TradingView समझा दिया। तो we will definitely touch upon TradingView in the future again, but right now audience के लिए समझने के लिए चीज़ है कि support और resistance lines कैसे ड्रॉ करते हैं, और सबसे मेन बात होती है कि चार्ट आपसे बातें करता है, तो आपने चार्ट के सामने बैठना है और देखना है कि चार्ट मुझे क्या कह रहा है, उसको समझना है और उसको आपने टाइम फ्रेम डिवाइड कर लेना है डेली बेसिस पे, वीकली पे, मंथली पे। तो ट्रेंड आपने देखना है किस तरफ जा रहा है, उस हिसाब से आपने इन्वेस्टमेंट करनी है। As long as you understand fundamentals and technicals, there is no way that you not making any money in crypto. Zain, क्या ख्याल है आपका?
जी बिल्कुल, आप सही कह रहे हैं। और ये इतनी अच्छी डेमो देखने के बाद मेरे जहन में काफ़ी क्वेश्चंस आए हैं, तो अगर असासन अपनी स्क्रीन फिर से शेयर करें तो मैं वो पूछना चाहूँगा। तो सबसे पहले तो मैंने नोटिस करा कि नॉर्मली कैंडल्स जो होते हैं वो ग्रीन और रेड होते हैं, बट आपने उनको येलो और वाइट रखा हुआ है, तो इसके पीछे कोई ख़ास लॉजिक है या आपकी सिर्फ पर्सनल प्रेफरेंस है?
हाँ, अपना स्टाइल है कुछ मेरा एक चार्ट भी है, वो सिर्फ वाइट चार्ट है, लेकिन मैं ज़्यादा कलर इससे प्रेफर करता हूँ because psychologically you think red means loss and green means profit, तो मैं दोनों कूल कलर डाल देता हूँ, पॉजिटिव कलर, तो इट वर्क्स वेल। ये आप कर सकते हैं अगर आप किसी ने भी करना है ना TradingView पे, Binance पे भी ऑप्शन है, तो आप ये कैंडल्स पे डबल क्लिक करेंगे तो आप इसको फुल कर सकते हैं।
एक मिनट, अगला सवाल पूछने से पहले मैं नुमान से पूछूंगा। नुमान, ये किस तरह की साइकोलॉजी है जो असैसिन ने बताई है कि मैं ग्रीन और रेड नहीं रखना चाहता, मैं येलो और वाइट रखना चाहता हूँ? इसका क्या फ़ायदा हो सकता है लोगों को?
नान पे डरना, वो पैनिक नहीं होंगे ना, अगर वो रेड हो गया तो लोग पैनिक हो जाते हैं। तो मुझे भी ऐसा लगता है कि अगर कोई और कलर हम रखेंगे तो इतना ज़्यादा हम परेशान नहीं होंगे, पैनिक नहीं होंगे। तो ज़्यादा जो होल्ड करके रखते हैं ना उन्हीं को ही फ़ायदा होता है, पेशेंस पेड ऑफ, तो वही वाला सीन बन जाता है। तो मैंने भी चेंज किया हुआ है जब से मुझे असैसिन भाई ने बताया, तो अब मैं ज़्यादा पैनिक भी नहीं होता और काफ़ी अच्छा लगता है जो मतलब इंटरफेस है Binance.
तो ये बहुत इंटेलिजेंट बात बताई है असैसिन ने कि कलर जो है ना इंसान की साइकोलॉजी पे कैसे इफेक्ट करती है। अगर आप रेड लगाएंगे और एकदम से चार्ट नीचे जा रहा होगा, आप इमोशंस में आ जाएंगे, आप इमोशनल डिसीजंस ले लेंगे, जो कि असैसिन कह रहे हैं कि मैंने अपनी गलतियों से सीखा है, इमोशनल डिसीजंस लेना बंद कर दिए हैं। उसकी एक बड़ी वजह जो है ये कलर्स पे भी जाती है।
अब ये देखें आपको इधर कहाँ पे लग रहा है कि प्रॉफिट हो रहा है, लॉस हो रहा है।
Yeah, this is very, that this is great. I have not, not seen anybody talking about it, so thank you for sharing that information.
जी, ये काफ़ी इंटरेस्टिंग है। जी। और एक और जो मेरा सवाल था वो ये था कि जब आप support या resistance बनाते हैं, जो आपने कहा कि जोन बनाना चाहिए रादर देन अ लाइन, तो जब आप DCA levels भी डिसाइड करते हैं तो वो भी विद इन those zones ही होते हैं या वो उससे भी नीचे होते
यार डीसी अब, अब हाँ, ये भी लोग कंफ्यूज करते हैं, कुछ कॉइन अगर आपने लिया है दो तीन परसेंट ड्रॉप हो गया तो वो डीसी कर देते हैं। अगर आपने लॉन्ग टर्म के लिए करना है ना तो आपको बिटकॉइन को देखना है कि बिटकॉइन क्या कर रहा है, बिकॉज कभी कोई कॉइन होते हैं आज भी कल every now and then you will see a coin outperforming Bitcoin. जैसे I N J ने परफॉर्म किया था, पाँच डॉलर से फोर्टी फोर पे चला गया था, it outperform Bitcoin. F E T था, काफ़ी कॉइन्स थे जो आउट परफॉर्म कर देते हैं, लेकिन वो सिर्फ लिमिटेड टाइम के लिए होते हैं। अगर आप I N J को आप देखें तो उसने, उसने भी काफ़ी डंप लिया, फोर्टी फोर से थर्टी टू, थर्टी वन पे आया है। So at the end of the day you have to see how Bitcoin is working. Bitcoin की कौन सी अच्छी प्राइस रेंज है, जहाँ फॉर एग्जांपल अभी के लिए बिटकॉइन थर्टी फाइव से थर्टी सेवन के रेंज में उठाना इट्स वेरी गुड। उस रेंज में जो भी आल्ट कॉइन की प्राइसेस होंगी यू कैन बाय। अगर आपने लॉन्ग टर्म इन्वेस्टिंग के लिए सौ डॉलर लगाए हैं, किसी भी रून में लगाए हैं, वो पच्चीस तीस परसेंट डंप कर गया, विच इज़ डिसेंट अमाउंट, वहाँ पे आप डी सी कर सकते हैं। फिर जो वहाँ पे जो आपकी एवरेज वैल्यू होगी वहाँ से पच्चीस तीस परसेंट ड्रॉप कर जाता है, फिर आप एक और डी सी लगा लें। तो दो, एक कॉइन को दो दफ़ा डी सी करना for a long term it's, it's more than enough.
हैं? Thank you so much. और आखिरी सवाल जो मेरी साइड से होगा वो ये है कि जब आप ये zones या कोई भी charts बनाते हैं तो How do you know कि अभी ये कैंडल स्टिक पैटर्न है तो हम इसकी बॉडी पे फोकस करें, इसकी विक पे फोकस करें, या अ बिट ऑफ बोथ, या डिपेंड करता है कि कौन से टाइम फ्रेम को हम देख रहे हैं उस हिसाब से हम डिसाइड करें।
वेल, कैंडल कैंडल स्टिक की एक पूरी साइकोलॉजी की साइकी है जिसको हम डिटेल में फ्यूचर में कवर करेंगे। लेकिन when you are speaking about a candle, candle में उसकी बॉडी और उसकी विक दोनों मैटर करती है। कैंडल कहाँ पे प्रिंट हुई है that also matter. For example यहाँ से आई एन जे ये पंप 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 की है, यहाँ पे ये देखें ये इन्वर्टेड हैमर बना है, although it's a sign of a reversal, लेकिन डिपेंड करता है कि आपकी कैंडल कहाँ पे पैटर्न प्रिंट हुआ है। उसकी अगली कैंडल ने इसको इनवैलिडेट कर दिया। In order to validate the candle उसके इसके नीचे, इसके लो के नीचे ना कैंडल क्लोज होनी चाहिए थी। उसके अलावा अगर आपको बुलिश या बेरिश कैंडल भी मिली है, आप सिर्फ इस पे नहीं डिपेंड कर सकते कि भाई कोई कैंडल बनी है तो भी मार्केट पंप या डंप कर जाएगी या रिवर्सल हो जाएगा। आपको बिटकॉइन, बिटकॉइन डोमिनेंस सब चीज़ों को फैक्टर में इंक्लूड करके आपको ट्रेड लेनी चाहिए।
जी, आपने काफ़ी अच्छी बात की कि लोग यूजुअली पैटर्न्स को ही देखते हैं और उनको लगता है अगर पैटर्न ने कुछ बोल दिया तो अब वही चीज़ होगी, बट यूजुअली एट टाइम्स एक कॉन्सेप्ट होता है कि फेक आउट, तो अगर आप वो भी थोड़ा एक्सप्लेन कर दें तो मेरे हिसाब से ऑडियंस के लिए अच्छा होगा।
गोल्ड का फेक आउट दिखाता हूँ मैं आपको। ये गोल्ड का सबसे बड़ा फेक आउट था। ये वीकली टाइम फ्रेम पे है, ठीक है। इसने एक अपने क्या कहते हैं टू थाउजेंड सेवेंटी डॉलर को टच किया सेवन मार्च टू थाउजेंड ट्वेंटी टू। फिर इसको ही उसको उसने डिविएट किया, मतलब ऊपर से नीचे जाके रिजेक्ट हो गया basically. This is a fake out first May two thousand twenty three. और फिर ऑलमोस्ट दो पहले टच पॉइंट के बाद दो साल बाद इसे फोर दिसंबर के ऊपर विक मारी and then it dumped from what twenty one thirty five से नाइनटीन सेवेंटी फोर तक, which is like one sixty dollars. तो ये फेक आउट होते हैं। फेक आउट को आप कैसे अवॉइड कर सकते हैं? आपने ये जोन बना लिया, इसके ऊपर कैंडिंग कैंडल क्लोजिंग हो, फिर थोड़े रीटेस्ट के लिए अपनी एफ वी जी गैप को फिल करने के लिए तब आप एंट्री लें।
तो ऐसे हसन मुझे ये बताएं कि गोल्ड की एग्जांपल क्यों दिया आपने जो कि इतना स्लो मूविंग एसेट है?
ये सबसे पहले दिमाग में मुझे ये आया, मैं आपको बिटकॉइन का भी दिखा देता हूँ, which can be another fake out. For example ये देखें, ये फेक आउट था बिटकॉइन का ऑल टाइम हाई जब बना था, it was a fake out, it was a clear fake out किया, उसको डिविएट किया, मतलब थोड़ा सा ऊपर गया एंड डंप कर गया। अगर आप वीकली टाइम फ्रेम पे जाए, ये क्या कहते हैं इन्वर्टेड हैमर है। अगर मैं इसको मंथली टाइम फ्रेम पे जाऊँ, वहाँ पे भी एक बेरिश कैंडल बनी थी, इसको कहते हैं स्पिनिंग टॉप। स्पिनिंग टॉप की अगली कैंडल उसके नीचे क्लोज हो गई, which validated the candle, and then वहाँ से rest is history, it went to fifteen thousand something.
Hmm.
Crypto is super easy. Crypto से पैसा बनाना बहुत आसान है। आ- अगर आपके पास basic to somewhat advance skills भी है ना, लेकिन आप इमोशनली और पेशेंस वाइज आप स्ट्रॉन्ग हैं, so you can, anyone can make money.
Crypto I think it's it's the easiest.
Crypto is the easiest right now क्योंकि इस वक्त जो है ना मार्केट में इसकी रेगुलेशन कंप्लीटली आई नहीं है। लेकिन जब रेगुलेशन कंप्लीटली आ जाएगी तो ये स्टॉक मार्केट 2.0 बन जाएगी और स्टॉक मार्केट के अंदर भी आप पैसा बनाते हो, लेकिन इतना जल्दी से आप नहीं बना सकते जितना भी आप crypto में बना सकते हो। तो इसीलिए जो यंग लोग हैं वो crypto के अंदर आना चाह रहे हैं, रिस्क लेना चाह रहे हैं, पैसे बनाना चाह रहे हैं। यही परफेक्ट टाइम है पैसे बनाने का। कल को मार्केट मैच्योर हो जाती है तो आप पैसे बनाएंगे लेकिन आपकी बनाने की रफ्तार थोड़ी कम हो जाएगी।
ये अदनान भी आके बात बहुत ठीक है। अगर हम स्टॉक मार्केट का जो स्टॉक मार्केट का मार्केट कैप देखें that is approximately around 95 trillion. Total market cap देखें हम crypto market का, it will be around I think 1.2,
1.1.7 trillion पे अभी।
1.7 ट्रिलियन। तो अभी आप देखें कि कितना डिफरेंस है क्रिएट करने के लिए। और बिटकॉइन का अराउंड 800 वो है बिलियन मार्केट कैप। तो मतलब कि कितना डिफरेंस है क्रिएट दरमियान में गैप। तो it it will take time, eventually crypto market करेगी, सेचुरेट कर जाएगी, मेच्योर हो जाएगी, लेकिन it will take time के हम 95 ट्रिलियन पे जाके, 95 भी नहीं तो अप्रॉक्सीमेटली 50 ट्रिलियन या इससे भी नीचे, तो it will take time. मतलब कि
हसन भाई सिर्फ आप चले, आप तो बहुत लॉन्ग टर्म की बात बता रहे हैं, मैं सिर्फ शॉर्ट टर्म की बात करता हूँ कि अभी 1.7 ट्रिलियन पे मार्केट बैठी हुई है, आप मार्केट का डबल कर लें, 1.7 से 3 ट्रिलियन पे मार्केट को ले जाएं। इसका मतलब ये होगा कि अगर आपने 2400 का इथेरियम लिया हुआ है तो आपके पैसे 4800 में बदल जाएंगे, आपके पास 100% रिटर्न आ जाएगा, which is very easily achievable. आपने जिस तरह असैसिन ने दिखाया है charts को एनालाइज करना, support रेजिस्टेंट बनाना, आपको मीडियम से लेके थोड़े से एडवांस स्किल्स चाहिए इसके अंदर और आप बना सकते हैं। और यही चीज़ हम दिखाना चाह रहे हैं, यही चीज़ एनालाइज करके ही हम सिग्नल्स दे रहे होते हैं। असैसिन और हसन जो हैं, हमारे जो दो ग्रुप हैं, एक प्रीमियम ग्रुप है, एक प्लेटिनम ग्रुप है हमारे डिस्कॉर्ड के अंदर, वहाँ पे इसी तरह charts को एनालाइज करके हम सिग्नल्स दे रहे होते हैं। तो यही टाइम है पैसे बनाने का। अगर आप अभी पैसे नहीं बनाओगे तो कल को भी आप बना पाओगे, लेकिन आपकी बनाने की रफ्तार थोड़ी स्लो हो जाएगी।
Exactly at the end of the day पाँच दस बीस साल बाद crypto market भी सेचुरेट कर जाएगी, जैसे हर बिजनेस कर जाता है। अमेजोन सेचुरेट कर गया, दराज, सब ये सेचुरेट कर जाता है।
और मज़े की बात है, जब तक आपका वो जो पाकिस्तानी अच्छा हुआ बच्चा और गंदा बच्चा crypto के ऊपर बात नहीं करता ना, तब तक मार्केट सेचुरेट नहीं करेगी। जब तक हम गेम के अंदर बैठे हुए हैं, हम डिफाइन कर रहे हैं, मार्केट ऊपर जाएगी। लेकिन जब हर बंदे को crypto का पता चल जाएगा, हर बंदा crypto का एक्सपर्ट बन जाएगा, तब समझ जाओगे मार्केट मेच्योर होने वाली है। उस वक्त आपका पैसे बनाने की रफ्तार थोड़ी स्लो हो जाएगी। जैसे आजकल अमेजोन पे स्लो अभी पड़ी है, अमेजोन पे देख लें, ईबे पे देख लें, पैसे तो बना रहे हैं लोग, लेकिन उस तरह से नहीं बना रहे जिस तरह शुरू शुरू में लोगों ने पैसे बनाए थे।
नहीं नहीं अदनान भी पैसे बन रहे हैं उस, उसमें भी, लेकिन अब बन रहे हैं कोर्स बेच के। <laughs>
Emotional damage.
ऐसा ही है।
ऐसी बात है, लेकिन ऐसी नौबत नहीं आएगी। लेकिन ये अच्छा टाइम है वो, ऐसा
हाँ हाँ तो ये बात आप लोग भी जहन में रख लो। हसन ने जो कहा है कि जिस दिन हमने अपना crypto का कोर्स निकाला ना, उस दिन समझ जाना कि हम लोग trading से पैसे नहीं बना रहे, हम सिर्फ कोर्स के जरिए से पैसे बना रहे हैं। है कि नहीं ऐसी बात?
<laughs> ऐसे ही है भाई।
हाँ, इंशाल्लाह ऐसी नौबत नहीं आएगी। हम चाहते हैं कि लेकिन जो कोर्स के जरिए से पैसे बना सकते हैं, हम वही नॉलेज फ्री में दे रहे हैं, यूट्यूब की वीडियो बना रहे हैं, ये सारा नॉलेज आपको फ्री में दिया जा रहा है ताकि आपको भी समझ आ सके कि यार, आ, आ, जैन ने शुरू में बात की थी ना कि teach a man how to fish and you feed him for the life time, तो वही हम कर रहे हैं, आपको टीच कर रहे हैं ताकि आप लोग भी समझ जाएं। अब जिस तरह से असैसिन ने शेयर किया है, मुझे काफ़ी चीज़ों का नहीं पता था और बाकी जो मेरी टीम के मेंबर्स हैं इनको भी नहीं पता होगा। हम खुद भी लर्न कर रहे हैं और हम चाह रहे हैं आप लोग भी लर्न करें, जैसे असैसिन हमें सिखा रहे हैं, हसन भाई की एक्सपर्टीज है। इन लोगों ने अपने जो है ना बाल सफ़ेद तो नहीं किए, इनके बाल अभी भी काले हैं, लेकिन इन्होंने बहुत मेहनत की है इसके ऊपर, बहुत पैसे गंवाए हैं, तब जाके आज स्टेज पे पहुंचे हैं जो आपके साथ नॉलेज शेयरिंग हो रही है। ठीक है, हाँ, इसके अलावा किसी ने क्वेश्चंस कोई पूछने हैं तो काइंडली क्वेश्चन पूछ सकते हैं ताकि आ, हम इस पॉडकास्ट को वाइंड अप कर सकें।
जी, मेरा एक सवाल है कि एक, एक हमारे मेंबर ने ही पूछा था कि मोस्ट ऑफ the time अक्सर ये आता है ना Binance पे जी कॉइन डी लिस्ट होने लगा है, तो इस बारे में सवाल था कि भाई इस चीज़ को कैसे टैकल किया जाए, जिसने इतनी इन्वेस्टमेंट लगाई हो, नोटिफिकेशन तो डेफिनेटली आता है, लेकिन ये इसका कोई ऐसा सीन है कि इस चीज़ को जी अवॉइड किया जाए, वो कोई बंदा नोटिफिकेशन नहीं देख पाता या इस तरह से, मतलब डी लिस्टिंग के पॉइंट ऑफ व्यू से आपका क्या राय है इसमें?
डी लिस्टिंग तो एक्सचेंज का फीचर है ना, मतलब कि उसमें आप या मैं या दान भाई कोई भी इसमें से वो प्रिडिक्ट नहीं कर सकता कि एक्सचेंज कौन सा टोकन जो है वो डी लिस्ट करने जा रही। कभी कभी जैसे ओकेक्स है, उसने डी लिस्ट किया वेव्स को और क्या कि वो उन्होंने एक लेम से एक्सक्यूज़ दिया कि to ensure the better spot trading environment, मतलब ये फजूल से एक्सक्यूज़ है ना। तो ऐसे एक्सक्यूज़ दे के कि Binance डी लिस्ट कर दे सपोज कोई भी टोन टोकन को, वो जी आर टी को कर दें कि यार ये हमें पसंद नहीं है जी आर टी, इसका नाम आर टी जी होना चाहिए था। तो ये इसकी कोई लॉजिक है। इसका आसान हल ये है कि आप you start using stop loss, मतलब कि stop loss is the most important thing और आइडियल स्ट्रेटजी कि आप इस सारे जो बार्गेन से ना अपने आप को बचा सकते हैं। सपोज आपने स्विंग ट्रेड ली है, आपके दो तीन टीपी हिट हो गए, तो आप start shifting stop loss in some profit और फिर एंट्री प्राइस पे। इन केस कोई भी टोकन जो है वो सेफ नहीं है। इन केस अगर कल जो है वो कहते हैं not a security S E C कहता है, तो आप वहाँ पे आप जो है वो कौन केस है। Prepare for a bad time, ठीक है, तो अच्छा टाइम आएगा तो आपको ज़्यादा खुशी होगी फिर।
सही है, that's a good question and good answer. Any other questions that you guys have?
मेरा क्वेश्चन असैसिन से है कि ये डिफरेंट टाइम फ्रेम जो हैं, ये एक support and resistance की जो रिलायबिलिटी है उसको किस तरह अफेक्ट करते हैं? मतलब अगर मैं इंट्रा डे ट्रेड करना चाहता हूँ, एक ठीक है डे ट्रेड लेना चाहता हूँ, तो मैं कौन से टाइम फ्रेम के ऊपर जो है वो अपना एनालिसिस
सो, अगर आप अगर आपको डे ट्रेड करनी है सो आप four hour two hour one hour and thirty minutes पे देख सकते हैं। लेकिन you you should not ignore the bigger picture you should definitely see के what's happening on one day time frame एक डे के टाइम फ्रेम में क्या हो रहा है बिटकॉइन क्या कर रहा है uh, बाकी जो आप जिस कॉइन में ट्रेड करना चाहते हैं उसमें क्या हो रहा है। जो स्विंग ट्रेड है उस पर आप वन वीक वन मंथ पे आप क्रिटिकल लेवल बना सकते हैं। फिर वन वीक थ्री डे और वन डे पे आप उसको एनालाइज कर सकते हैं। मैं पर्सनली वन वीक पे करता हूँ। क्योंकि वन वीक पे ना आपको चार्ट किसी भी प्रोजेक्ट की अक्यूमुलेशन अच्छी समझ आ जाती है और आप उधर से क्रिटिकल लेवल बना सकते हैं। एंड फॉर मंथ और जो बुल रन है उसमें आप अगर पिछली बुल रन में वो कॉइन था तो उसको आप फंडामेंटल्स देखें एंड पुराने मंथली एंड वीकली या बाई वीकली पे आप लेवल्स बना लें।
ये हमारी आज की पॉडकास्ट थी। I hope कि आप लोगों ने बहुत ज़्यादा नॉलेज इसमें गेन किया होगा, स्पेशली TradingView को लेके, जहाँ पे आप Technical Analysis कर सकते हैं। अ, अगर आपने अभी तक हमारा डिस्कॉर्ड ज्वाइन नहीं किया तो काइंडली उसको ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि हमें तकरीबन दो हफ्ते हो गए हैं। हमारा जो नया चैलेंज था फोर थाउजेंड डॉलर से एट थाउजेंड डॉलर्स का जो चैलेंज है वो हमने स्टार्ट कर दिया है। अब तक four thousand one hundred fifty dollars पे हम पहुंच चुके हैं। टाइम टू टाइम जैसे ही बुल मार्केट करीब आती जाएगी हमारा जो रिटर्न्स है वो भी ज़्यादा होता जाएगा। तो यही बेस्ट टाइम है crypto के अंदर घुसने का। अगर आपने डिस्कॉर्ड हमारा अभी तक ज्वाइन नहीं किया तो डिस्क्रिप्शन में मैं हम आपको डिस्कॉर्ड का लिंक दे रहे हैं, वहाँ से आप डिस्कॉर्ड को ज्वाइन कर सकते हैं। ज्वाइन करते वक्त कोई प्रॉब्लम अगर आपको आती है तो फर्स्ट टाइम आपने वेब ब्राउज़र इस्तेमाल करना है और वहाँ पे कोई भी स्कैमर आपको रीच आउट करता है तो मेक श्योर कीजिएगा वो हम में से कोई नहीं है। हम आपको कभी भी मैसेज नहीं करेंगे, कभी भी मेरे पास टाइम नहीं होगा कि मैं आपको आके Inspired Analyst बन के मैसेज कर रहा हूँ, नहीं। ये ज़्यादातर स्कैमर्स जो हैं वो आपको कर रहे होंगे, तो इनसे अपने आप को अपने महफूज रखना है। और इस पॉडकास्ट के नीचे आपने कमेंट्स करके ज़रूर इजहार करना है कि ये पॉडकास्ट आपको पसंद आई है कि नहीं आई है, और अगर कोई क्वेश्चंस हैं तो उसके, उसका भी इजहार कीजिएगा, और अगर कोई फीडबैक है वो भी लाजमी दीजिएगा। चैनल्स को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। इंशाल्लाह मुलाकात होती है अगली पॉडकास्ट में। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।